अंधेर नगरी चौपट राजा के कारण बंद होने वाली है। तो हम आप लोगों से ऑनलाइन ही एजुकेशन में मिलेंगे तथा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Biology Hub Prakash Sir AP. But जाते जाते क्लास को आप करने से पहले एक दो सवाल मैं पूछते हुए जाता हूँ कि एक जो नोटिस पारित किया गया बिहार सरकार की तरफ से सभी डीएम को और सिविल सर्जन को कि 26 जनवरी तक सभी दसवां और इंटर के परीक्षार्थी को vaccine दे दीजिए, उसके बाद एग्जाम ली जा सकती है। तो मैं पूछना चाहता हूं कि जब कोविड के कारण सभी स्कूल, कॉलेज और प्राइवेट कोचिंग संस्थान को बंद किया गया तो बिना vaccine का प्रैक्टिकल क्यों लिया जा रहा है? बिना vaccine का जो बच्चों को प्रैक्टिकल लिया जा रहा था, जिसमें कि बच्चों का हजारों हजार संख्या में एक एक सेंटर पर भीड़ थी, क्या उसमें कोरोना नहीं फैल रही थी? एक छोटा सा सवाल और करना चाहते हैं गवर्नमेंट से बड़ा आसान शब्दों में कि जब vaccine लेकर आप एग्जाम करा सकते हो तो क्या vaccine लेकर बच्चे उसी स्कूल में, आप ही के सरकारी स्कूल में ही, कॉलेज में या प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में vaccine लेकर नहीं पढ़ सकते? आखिर इस कोरोना को पढ़ाई से क्या एलर्जी है कि जब किताब खोल कर बच्चे बैठेंगे पढ़ेंगे तो कोरोना फैलेगा, और आप बिना पढ़ाए हुए एग्जाम लोगे तो उसमें कोरोना नहीं फैलेगा? जब आपने दो साल से बच्चे को पढ़ाया ही नहीं तो फिर प्रैक्टिकल या एग्जाम किस बात के लिए रहे? डिग्री देना है, छाप कर सबके घर पे भेज दीजिए। अतः लोगों को ठगना बंद कीजिए। रही बात, आप एग्जाम लीजिएगा चार फीट पाँच फीट छः फीट के बेंच पर तीन चार या पाँच पाँच बच्चे को बैठा के एग्जाम ली जाती है। मैं भी उमर गर्ल्स हाई स्कूल में कई वर्षों तक एग्जाम लिया हूँ। एग्जाम में किस तरह का भीड़ होता है मुझे पता है। तो वहाँ पर क्या एक एक बित्ता का दूरी भी आपके लिए सोशल डिस्टेंसिंग मानी जाएगी क्या? और यहाँ पे कोचिंग संस्थान वाले यदि एक बेंच पे एक बच्चे को बैठा के पढ़ाएंगे तो वो भीड़ लगा रहे हैं। आखिर मनसा क्या है, बच्चे को भविष्य को कहाँ ले जाना चाहते हैं? चलिए मानिए प्राइवेट इंस्टीट्यूशन सबको बंद कीजिए, ख़त्म कीजिए। कम से कम जब vaccine लेके एग्जाम ले सकते हैं तो vaccine दिला के बच्चे को पढ़ाइए तो अपने संस्था में। मास्टर को कहाँ खिचड़ी खिलाने में, मुर्गा गिनने में, बकरी गिनने में फंसाते हैं? क्यों नहीं उनको पढ़ाई में लगाते हैं, क्यों नहीं उनको पढ़ाने देते हैं? तो ये सब वोट की राजनीति के चलते कभी साइकिल देकर वोट लेते हैं, कभी पोशाक का राशि देकर वोट लेते हैं, और नहीं पढ़ने वाले।